Ajay Mishra Teni के खिलाफ Kisano का आक्रोश बढ़ता ही जा रहा है और Kisano की मांग है कि गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra Teni को बर्खास्त किया जाए, साथ ही जल्द से जल्द उन्हें गिरफ्तार भी किया जाए। लेकिन सरकार अभी तक इस मामले में चुप्पी साधे बैठी है। वहीं किसान खुलकर Ajay Mishra Teni का विरोध कर रहे हैं। उसी कड़ी में अभी Kisano ने एक ऐसा अल्टीमेटम दिया है कि गृह राज्य मंत्री को अपना कार्यक्रम ही रद्द करना पड़ गया। क्या है ये मामला, देखिए इस रिपोर्ट में।
22 नवंबर को हुई Kisano की महापंचायत में भारतीय किसान यूनियन के नेता Rakesh Tikait ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra Teni को Lakhimpur खीरी मामले में गिरफ्तार करने की मांग की और उनकी तुलना एक आतंकवादी से की। इसके अलावा अगले कुछ दिनों में Lakhimpur खीरी जिले में एक चीनी मिल के प्रस्तावित उद्घाटन का जिक्र करते हुए टिकैत ने कहा था, अगर टेनी चीनी मिल का उद्घाटन करने आते हैं तो उस चीनी मिल से कोई गन्ना नहीं ले जाया जाएगा, बल्कि किसान गन्ना जिलाधिकारी के कार्यालय ले जाएंगे, चाहे उन्हें कितना भी नुकसान हो। अब Kisano के अल्टीमेटम का इतना असर हुआ कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय टेनी ने Lakhimpur में चीनी मिल के उद्घाटन समारोह का कार्यक्रम रद्द कर दिया है। यानी कहा जा सकता है कि बीजेपी अब अजय मिश्र के चलते कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। इससे पहले भी डीजीपी कॉन्फ्रेंस में पीएम मोदी के अलावा अजय मिश्र भी शामिल होने वाले थे, लेकिन वो वहां भी नजर नहीं आए। यानी बीजेपी अब चुनावों के चलते टेनी की वजह से माहौल को बिगड़ने नहीं देना चाहती। दरअसल तीनों कृषि कानूनों की वापसी के बाद अब केंद्रीय गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra Teni की गिरफ्तारी पर तकरार शुरू हो गई है। Kisano का आरोप है कि अजय मिश्र ने Kisano को मंच से धमकी दी थी, जिस वजह से किसान आक्रोशित होकर Lakhimpur खीरी पहुंचे थे और वहां अजय मिश्र के बेटे आशीष मिश्र ने Kisano पर गाड़ी चढ़ा दी, जिसमें चार Kisano की जान चली गई। अब देखना होगा कि ऐसे अजय मिश्र के कार्यक्रमों को रद्द करके कब तक Kisano को साध पाती है बीजेपी और कब तक Kisano की मांग नहीं मानती बीजेपी। DB live ki report.